नमस्कार बीवेम नियूज में आपका स्वागत हैं मैं हुम अमता बगे इचले बात करेंगे खबरों की खबरों में सबसे पहले बात करेंगे फरिदाबाद की अतिक्रमन करने वाले दुकानदारों में आज उस समय खलबली मच गई जब बलवर पुलिस पोर्स के साथ पूरे बाजार में बकायदा एननांस्मेंट करते हुए दौरा करने के लिए पहुचे और जिन दुकानदारों ने अपना समान सडक के उपर रखा हुआ था उनके चा prescribe यह देखने वाले पर दुकानदारों में खलबली मच गई और बताया कि लोगों को कई परेशानिया ना हो और को रोका जा सके इसको लेकर एक्ति हाथ बरते जा रहे हैं बाजार में लगने वाले जाम से भी लोगों को राहत मिलेगी मईबलवकर्ट जगर्णिकम की जुएंट कमिशनर अनिल कुमार निबताए कि भलगातार ऐसे दुकान दारों के खिलाफ कारेवाही करेंगे जो लोग दुकान के सामने रहडी लगाकर अगुआई करते है सरकारी जमीन पर रहडी लगाकर अगुआई करना गलत है जिसके सफाई तो करवा दी जाएगी लेकिन उसमें बाद में ये कूड़ा डालते हैं कुछ लोग उसके उपर भी जो यतोधित कारवाई है वो पी जाएगी पुलिस जुन्डा दिवस के अफसर पर नाइटी बलोगडा सेंट्रल जोन में पुलिस बैंड प्रस्तुती का आजन किया गया नागरिकों को श्रैफिक नियमों के प्रती जागरुक करने के लिए यातायाद जागरुकता रैली निकाली गई पुलिस माने जेशक कार रैलर के निर्देश अनुसार पुलिस कमिशनर रैट फरिदबाद के पुलिस फ्लैग डे के अफसर पर दिनाख 21-31 अक्टूबर 2021 तक विविन काल करमों का आजन किया जा रहा है इसी क्रम में फरिदबाद में पुलिस द्वारा यातायाद जागरुकता रैली का आजन किया गया इसके लिए फरिदबाद पुलिस की सभी दो वीलर स्कूटीव राइडर फुलिस लाइन में सुबह साथ बचे से खता हुई जहांसे ट्रैफिक पुलिस पाइक्त सुरे सु पुलिस और जनता के बीच में आपसी जो वेचारिक कह सकते हम समरस्ता सब्सक्राइब करने की एक पिए चले रुकर इंगे अगली खबर का अर्याना राजेबाल कल्यार परिशद ने फर्दबाद में मंडल सर्य बाल मौसब का आजन किया गया इस एक्ड़ों की तादाद मी बच्चों ने हिस्सा लिया और साइस महसब में समूरत प्रतियों गि सबसे ज्यादा है क्योंकि तरह के कारेग्रमों से बच्चों को सारीरिक और मांसिक विकास दोनों में व्रद्धी होती और बच्चा बालपन से ही आगे की फिरतियों की ताओ के लिए शशक्त होने में सक्षम हो जाता है और इसी तरह के बच्चे आगे चलकर अंतरराश्य स्त एंदर पर फेलों में जीत करते इसका नाम को और अन्वित करते हैं और हमारी सरकार भी खिलाडियों पर पूरा-पूरा ध्यान दे रही और जीते हुए जो सम्मानित राशि हैं हर्याना की अंदर सबसे ज्यादा है हाली में ओलंपिक और प्यरा ओलंपिक में जीद कर कि हिलारीक हिलाडी ओक हरियादा सरकार के द्वारा समनित कि जाने की एक मिसाल आप सभी के सामने पेष है कि वहलوड दो ղीन राथ सब्सक्राइब dot इसे जो बच्चे हैं, जो आगे आना चाहते हैं, उनको दे रहे हैं। जो बात करेंगे पलवल की पलवल के गाउं दोधोला निवासी नब्बै वर्षिये बुजर्ग ने नागर के स्पताल में पहुंचकर वैक्सीन की दूसरी डोज ली और उन लोगों के लिए धारन पेश किया है जो वैक्सीन की दूसरी डोज लगवाने से ही कत्रा रहे हैं। पूरे देश में वैक्सीन का कारतेजी के साथ आगे बढ़ रहा है लेकिन अभी भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने वैक्सीन की प्रत्थम डोज तक नहीं लगवाई हैं लेकिन दूसरी डोज लगवाने में लापरवाही परत रहे हैं समय सीमा पूरी होने के बाद लगवाने के लिए आगए किया नब्यवर्सिय बुजर्ग का वैक्सीन को लेकर होसला देखने को बन रहा था जब इसका पता जिला सीविल सर्जेंट डॉक्र भ्हमदीप सिंग को चला तो उन्होंने नब्यवर्सिय बुजगों का रहले में बुलाकर सम्मान के तौर पर वैक्सीनेशन का इंजेक्शन उनको लगाया और नब्यवर्सिय बुजर्ग ने सबसर्पर लोगों से आग रहे किया कि लोग पीछे छुपकर नहीं बल्ही आगया कर वैक्सीन को लगवाने में सहयोग दे जिलासिविल सर्जेंट अफर घंदीप सिंग ने बुजर्ग के ह मैंने तो कहीं दिन कहके कर लगाई यहन में फाइदा है नुक्सान कुई नहीं है जो जुआन बालख है जो बडे मॉने में समलग वाले तो फाइदा और नुक्सान कोई नहीं है भोन सारे ऐसे लोग हैं जो अपने दूसरी approach कम्प्लीट नहीं कर रहे हैं अवर्डों के लि जागरुकता किसी भी उमर में हो सकती है जो लोग बड़ी उमर में हैं वो उनके लिए उधारण है वाउजी का कि ये जागरुकता दिखाई है इन्होंने और स्वेम पहल की है दूसरी डोस जो उनकी ड्यू हो रही थी 84 डेस पूरे होने के बाद में उसके लिए खुद सामने लहर दोनों में बहुत अधिक मात्रा में आये और देश वर विश्व दोनों में बहुत इसकी वज़े से नुकसान हुआ कोवीड की वैक्सीन इससे बचने के लिए कारगर तरीका है ये तरीके से सुरक्षा चकर सुरक्षा कवच का का सुचिता सर्वेक्षार ग्राम मीर 2021 क इसको लेकर बिभाग ने पूरी तरह से कमर कस लिया है सर्वेक्षार 25 अक्टूबर से लेकर दिसमबर 2021 तक चलाया जाएकर इसको लेकर हर गाउं का मंत्राले की टीम गुप्त रूप से दौरा करेगी इस दौरे में टीम गाउं में हो रही सुचिता मिशन को लेकर मीटिंग में ब्लॉग के सफाय करमचारी चौकिदार सक्षम यूव आगनवाडी वरकर ने भाग लिया पैसक में सभी को संभोधित करते हैं कोडिनेटर ने बताया कि गाउं की सफाय का प्रती दिन का एक फीड़बैक एक एप के माध्यम से सफाय करमचारी एवं चौकिद सब्सक्राइब देंगे उसी के आधार पर गाउं को सवच्चता को लेकर अंक दिये जाएंगे ब्लॉग कोडिनेटर ने बताया कि सवच्चता सर्वेक्षर 2021 को लेकर विभाग पूरी तरह से प्रयास रहता है ताकि इस बार भी गुड़गाउं को पूरे देश में अबल पर लाया जा सके जिसको लेकर सभी सफाय करमठारी चौकिदार सक्षम युवा को निर्देश दिये गए हैं कि वे सभी को एंट्राइट फोन में एससजी 2021 एप डाउनलोड के आदेश दिये हैं जिसमें हर सब्सक्राइब की फीडबैक देना अनिवारे होगा इस मौके पर टीम की शिकायद पर इससे जुड़े लोगों पर विभागी कार्य वहीं भी की जा सकेगी टीम गाउं के इस बात का निरक्षन करेगी क्या समय पर कूड़ा करकट गाउं से उठाया जा रहा है कहीं गंद की या पानी तो नहीं भरा हुआ अन्ने बातों पर भी टीम इसका पर निरक्षन करेगी इसके लिए गाउं को लोगों भी सैथ के जरीया अपनी श्रीकाय डाल सकते हैं अन्दिभाग हर सब्ता गाउं में इसको लेकर मुनादी करवाएगा ताकि लोगों सब्सक्राइब के बारे में पता चलता रहें जा चुकी है और इस मिटिंग का मुख्या अदेशा है कि पूरे भारतवर्स के अंदर सब्सक्राइब की सुर्वात हो चुकी है जिसमें 25 अक्तुवर 2021 से लेकर दिसम्बर 2021 तक इसका सर्विक्षन किया जाना है जिसमें पेजली सब्सक्राइब करेगी जिसमें प्रांत इस सब्सक्राइब करेंगे बरसात को लेकर बरसात हुई तो किसम किस कदर परेशान हो गए है बेमासम बरसात के कारण किसानों की खरीव की पसलता हुई बतादे की उलब रसट के कारण हजार ओगर धान की फसल बर्बाद हुई है भारीयोल व्रस्टे यर बर्शात में किसानों की आसा पर पानी पेड़ दिया है सतर प्रतीशा से लेकर नगव्रतीशा तक ही किसानों की फसलों में नुकसान हुआ है ऐसे में लग भग आतध दरजन गाओं में किसान एकत्रित होका और पायुक्त श्याम लाल पूनिया से मिलने लगू सच्छी वाले पहुंचे पायुक्त श्याम लाल पूनिया ने जल्द गिरदावरी के निर्देश दिये हैं भारी बारिश की कारण खेतों में पानी भर गया है जिसके कारण किसानों को गेव के फसल की बिजाई करने के लिए दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है प्रसासन जे किसानों ने जल्द पानी निकलवाने की कुहार लगाई ताकि अगली फसल की तैयारिया समय पर कर सके अगर प्रिसासन के द्वारा कोई संतो जैनक शहायतार नहीं की गई तो मुख्य मंत्री ताक्विल लेई कर जाएंगे अपरी समस्या हो पलवल का पलवल में पूर्व मंत्री करन सिंग दलाल ने हरियाणा की कृशी मंत्री जैपी खात की काला बाजारी करने वे दूसरे किसानों की जमीन हड़पने का आरोप लगा है और ग्रह मंत्री अनिलबिज को अस्पताल में भरती होने की सलहादी है में पूर्व मंत्री प्रेस वारता को सम्भोदित कर रहे थे हरियाणा की किरुशी मंत्री जैपी दलाल परकटाक्श करते हैं उन्हों ने आरोप लगाए कि प्रदेस में अज दीए भी खात की काला बाजारी करने इब के वालों का कांव कृशी मंतरी जेपी दलाल कर रहे हैं उनोंने ये अरूप लगाया कि जय क्लमीन करने होसकती है हुआ हुआ हमला बोलते झाह कि प्लम कृच्री मन्टरी मुंहों अनिर्विच को अस्पताल में भरती होने की अवश्यक्ता है लोने कृषी मंत्री से इस्तीफा देने की मांग की है। कहां से आगी वो बताएं तो इसलिए वो किसी और की जमीन को हड़पने की कोशिज करने कर रहे हैं होते मुझे पता नहीं लेकिन जेपी दलाल एक मामूली सदा जेई था उनका किसान और किसान की किसानी से कोई लेना देना नहीं है और यही वज़य है कि आज किसी विभाग म में जो यह लूट मची हुई है उसका सबसे बड़ा कारणी यही है कि परदेश का मुख मंत्री और किर्शी मंत्री इनका किसानों से कोई लेना देना नहीं कोई सरोकार नहीं है तो अपने पर से अस्तिवा देना चाहिए अनिवेज मेरे साथ ही विधायक रहे हैं तक्रीव बड़े दुर्भागे की बात है कि अब अनिवेज वाकिए अपने मानसिक संतुलन खो चुके हैं उनको किसी हस्पताल में चले में बात करेंगे लिखबर की भुरावास गाओं के खेतों में प्रवासी मजदूर की गला दबाकर हत्या कर दें प्रवासी मजदूर एक महीने पहले धान की कटाई के लिए भुरावास आया था प्रतक की पहचान शंबू मंडल जिला में गौरा बिहार के रूप में हुई है जिसकी आयू 35 वर्ष बताए जा रही है मौके पर पुलिस को सूचना दी गई जिसके बाद पुलिस ने शब को कबचे में लेकर शब को सब्सक्राइब करके नहीं पूर्ष मार्टम राएं तप तीश जारी है जो भी आरोप के होगा उसको शेगर रिप्तार किया जाएगा क्या नाम संभू मंडल कहां से जरी है बिहार बिहार का बेग पूरा डिश्टिक का तो पूरे परिवार के साथ आया जनाब ना अकेला अकेला था तो कौन है रोपी कुछ लगा पता अभी नहीं सब्सक्राइब करेंगे दहेज के लाल्चों की दहेज के लाल्चों ने किस प्रकार एक विवाहता की जान ले ली पानपते एक बार फिवाहता दहेज की बली चड़ गई मामला इस राना कस्वे के गाउं का मानना है कि जहां पर एक विवाहता ने फाजी लगा कर अपनी जीवन लिला समाप्त कर लिया महिला के तीन बच्चे है और उसकी करीब साथ साल पहले शादी हुए थी परीजनों ने ससुराल पक्ष पर दहेज हत्या कारोप लगाया है फिलार पुलिस ने मामला दर्ज करके जाज शुरू कर दिया और सब को पोस्ट मातं के लिए भी भेज़ दिया है पालिपत्य गाओं बिलासपुर की रहने वाली 32 साल की पूनम की शादी गाओं मनाना में करीब साथ सार पहले हुए थी शादी के बाद से ही ससुराल पक्ष वाले पूनम की परीजनों से तहेज की मनाना में घर पर फांजी लगा कर खुदकुशी कर ली परीजनों कारों फैकि पूरम के मानने की खबर भी उन्हें दो घंटे बात दी गई और जब गाओं मनाना में पहुंचे तो ससुराल पक्ष के सभी लोग छिप गए घटना की सूचना के बाद पलिस ने शब को कभज करनों में खुन कनिशान भी हैं कि कब शादी हो जी कितने बच्चे से तीन बच्चे हैं और तेरा साल के करीब सादी को हो गए इस पुश्क है शक तो अब यह सारा परिवारी एक साथ है जी किसी ने आ गई यह निगा उसके चाट-चाता उन्हें भी आ गई यह निगा अग परिवार छुप गया था वह लावारी साल कम पड़ी थी ना उसके तनह इस बात करेंगे अब भादर्गण की बहाद messenger में द्रदनाख हाथ समय अंदोलनकारी तीन महिला किसान की दरदनाक मौत हो गiva अंदोलनकारी महिला किसान पंजाब के मांसा जिले के रहने वाली थी और पंजाब के मांसा जिले की वो रहने वाली हैं लगभग पिछले 10 दिनों से अंदोलन में शामिल थी रोटेशन के आधार पर ही महिला किसान अपने घर को जा रही थी महिला किसान डिवाइडर के उपर बैट कर ओटो का इंतिजार कर रही थी तब ही रेलोई स्टेशन पर पहुँचकर रेल पकड़ सके और वो अपने घर जा सके महिला किसानों की हादसे में हुई मौत के बाद ऑन्दोलन कारी किसान बेहद गमगीन और गुश से में हम रत्व स्माइलाओ कोश्माटम नाहीं किया जाएगा किसान नेताओ का कहना है कि इस हादसे के पीछे कोई बड़ी साजिश हो सकती है इसलिए जब तक आरोपी ट्रॉक ड्राइवर ग्रफतार नहीं हो जाता उसके बाद उसके बैक्राउंड का पता नहीं चल जाता तब तक को स्माटम नहीं करवाया जाएगा किसान नेताओने मृत महीला किसानों का करजा मा किसानों से बादरी की और आश्वासन दिलाया कि जल्दी आरोपी को ग्रफतार करने जाएगा हाथसा करने वाले च्रक की मेकैनिकल जाज भी करवाई जाएगी किसान नेताओं के साथ लेकर पूरे हाथसे की जाज की जाएगी किसान तो बड़ी जड़ी दुखदाई का ठन खड़ा है उत्थो तो रहा है तो बहुत नेडियों गड़ी तुरी है सिर्फ 15-20 कर्मतों तो डॉट खड़ा कर दिया एक तो तेज रफ्तार से गड़ी आती है जाँ कोई मोड पड़ता हुए तो जाँ साम का समय हुए उदो नसा पीता हुंदा डराइवरों का आमता जिना देपिचो तेन मौके थे दो मौके थे सीध हो गिया एक हास्पतार में आकर सीध हो गई एक रूपीजी आई रोत कर तोल देता थे एक मौक परसेशन कारी यह मांसा जिले के जिन्निवासी हैं करीब सात महिला हैं अपने घर जाने के लिए सुबह निकले थी और वो य यहां इसी फ्लायोबर के नीचे जो डिवाइडर है उस डिवाइडर के पास बैटके यह और अटो का इंतजार कर रहे थे तो यह एक ट्रक जो की जजर की तरफ से इसमें के चंस्ट्रक्शन का मेटीरल वरा हुआ हुआ है डस्ट वो आया और वो अनियंतरित था और उसने उसको टकर मार दी और डिवाइडर के उबर वो चड़ गया और टकर मारी है तो इन जो साथ महिलाओं में से इसमें तीन महिलाओं को बहुत ज़्यादा चोट आई एक महिलाओं की मौके पर मृत्ति हो चुकी थी और एक महिला को यहां सिविल हस्पिटिल आते समय उनकी मृ फरकिया गया है बाकी लोग बीवेम न्यूज में फिलहाल के लिए इतना ही अबने रही हमारे साथ देखते रहिए बीवेम न्यूज नमस्कार